16 अक्टूबर से T20 World Cup 2022 के शुरू होने के बाद सभी को इंतजार था तो भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबलेगा 23 अक्टूबर को दिवाली से ठीक एक दिन पहले भारत और पाकिस्तान के बीच महा मुकाबला खेला गया और इस रुमान्चक महा मुकाबले में भारत में पाकिस्तान पर जीत हासिल की और इस मैच के हीरो रहें विराट कोहली 23 अक्टूबर को पाकिस्तान के खिलाप कोहली के बल्ले ने ऐसा आग उगला कि पाकिस्तान टीम ने घुटने टेक दिय, भारत की जीत और कोहली के शानदार प्रदर्शन ने एक बार फिर से साबित किया कि कोहली को किंग कोहली ऐसे ही नहीं कहा जाता है रन मशीन ने इस मुखाबले में तिरपन गेंदों में 6 चौके और 4 छक्कों की मदद से 82 रनों की मैच जिताओ पारी खेली इस बहतरीन पारी के बाद कोहली और टीम के दूसरे खिलाडी मैदान में भावुक नजर आए वही विराट के इस पारी के बाद अनुश्का शर्मा ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के जरिये कोहली की जम कर तारीव की कोहली ने भी कमेंट कर अनुश्का को दिल से धन्यवाद दिया है अनुश्का शर्मा ने emotional पोस्ट पर लिखा बहुत खुबसूरत दिवाली जैसे तेवहार पर आप लोगों के दिलों में बहुत सारी खुश्या लेकर आये हैं डार्लिंग आप बहुत ही अदभुत शक्त हैं आपका धैर ध्रण संकल्प और विश्वास मन को चक्रा देने वाला है वही विराट कोहली ने भी इस पोस्ट पर रिप्लाई करते हुए लिखा आपको मेरी तरफ से उन सभी पलों के लिए धन्यवाद जहां आप हर सिंगल मुवमेंट पर मेरे साथ खड़ी रही मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ और आपको बहुत प्यार करता हूँ आपको बता दें कि दिवाली से ठीक एक दिन पहले भारत और पाकिस्तान के बीच मैच खिला गया जिसमें भारत की जीत ने दिवाली में चार चांद लगा दिये और भारती टीम ने देश को दिवाली के मौके पर जीत का तुहपा दिया इस जीत के बाद पटाके तो बहुत फूटे लेकिन पाकिस्तान के सारे पटाके धरे के धरे रह गए आपको बता दिए कि रोहित शर्मा ने टॉस जीत कर पाकिस्तान को पहले बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया था तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंग ने अपनी आग उगलती गेंदो की बदौलत पाकिस्तान के घातक बल्लेबाज बाबर आजम और मुहम्मद रिजवान को सस्ते में ही चलता कर दिया वहीं बाद में हरफन मौला हारदीक पांडिया ने भी तीन एहम सफलताय हांसिल कर टीम की कमर तोड़ दी और शदीप ने चार ओबर में 32 रन देकर तीन महत्वपुन बल्लेबाजू को पवेलियन का रास्ता दिखाया पाकिस्तान ने आठ विकेट पर 169 रनों का लक्ष भारत के सामने रखा वहीं टार्गेट का पीछा करने उत्री भारती टीम ने भी अपने सलामी बल्लेबाजू को जल्दी खो दिया लेकिन वराट कोहली के दम पर टीम इंडिया ने इस रुमान चक मुकाबले में चार विकेट से जीत दर्ज की और कोहली ने साबित कर दिया कि उनका नाम दुनिया के महान बल्लेबाजों में ऐसे ही नहीं लिया जाता